नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पर import export नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए हैं, how to import HMS scrap in India. HMS मतलब heavy melting steel, heavy melting steel का आप scrap import करते हैं हिंदुस्तान में, तो आप कैसे import कर सकते हैं, उसमें टॉप डिमांड कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी कंट्री में डिमांड है, यानी टॉप इंपोर्टर कंट्रीज कौन कौन सी है, यानी टॉप कंपिटिटर कंट्रीज कौन कौन सी, किसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का यहाँ पे कंपटीशन होने वाला है, इंपोर्ट ड्यूटी आपको कितनी लगने वाली, ईपीसी export प्रमोशन काउंसिल आपको क्या लगेगी, टाइप ऑफ एचएमएस यानी heavy meltingsteel के टाइप्स क्या क्या रहते हैं जो इंटरनेशनल मार्केट में नॉर्मली ज्यादा चलते हैं, एचएस कोड क्या है, प्रॉफिट मार्जिन क्या है, टॉप exporter कंट्रीज कौन कौन सी यानी जो सप्लायर है आपके वो कौन कौन से टॉप exporter कंट्रीज हैं, डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या चाहिए अगर आपको हिंदुस्तान में scrap import करना है heavy meltingsteel का एचएमएस का। तो ये सब क्वेश्चंस का आंसर लेके छोटे से वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहला हमारा पॉइंट है डिमांड। अगर डिमांड की बात करें यानी कौन कौन सी वो टॉप कंट्रीज है जिसमें सबसे ज्यादा डिमांड है heavy meltingsteel का hmss scrap का, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है टर्की। तो टर्की यहाँ पे कितना इंपोर्ट कर रहा है, टर्की यहाँ पे पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है 22.4 लाख मीट्रिक टन का। एक बड़ी वैल्यू है, बड़ी क्वांटिटी, आप अंदाजा लगा के देखिए 22.4 लाख मीट्रिक टन का पर ईयर टर्की हम हर, हर एक साल में इंपोर्ट कर ले रहा है फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज। वो कहाँ कहाँ से इंपोर्ट करता है वो हम आगे बताएंगे। And that is around five point one nine percent, five point one nine billion US dollar का जो उसका वैल्यू है, टोटल जो इंपोर्ट करता है वो twenty two point four lakh metric ton का उसका वैल्यू है five point one lakh billion US dollar का। सेकंड नंबर पे हिंदुस्तान आता है। तो इंडिया कितना इंपोर्ट करता है, इंडिया यहाँ पे per year five point three lakh metric ton का hmss scrap import कर रहा है per year from different different countries and that is around 3.34 billion US dollar का हम इंपोर्ट कर रहे हैं per year H S M, H M S scrap, और वो हम इंपोर्ट करके फिर हम उसको export भी कर रहे हैं, उससे कुछ गुड्स बना के, कुछ मैन्युफैक्चरिंग करके, उसको मेल्ट करके, गैल्वनाइज करके, कुछ अलग प्रोडक्ट बना के, अच्छे अच्छे प्रोडक्ट बना के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में हम, अ, उसको export कर रहे हैं और अच्छा खासा पैसा हम कमा रहे हैं। तो मेरा हाथ जोड़ के नम्र निवेदन यही है, जो लोग hmss scrap का इंपोर्ट कर रहे हैं वो अगर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट उनके पास नहीं है तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को आप दीजिए और वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स फिर उससे मैन्युफैक्चरिंग करके वो फिर आ-, उसको वापस export करेंगे तो हिंदुस्तान की इकोनॉमी जरूर ग्रो होगी। अगर थर्ड नंबर के इंपोर्टर की बात करें तो थर्ड नंबर पे यहाँ पे यूएसए आता है। तो यूएसए पर ईयर कितना इंपोर्ट करा है, यूएसए यहाँ पे पर ईयर इंपोर्ट करा है 4.5 लाख मीट्रिक टन का पर ईयर hmss scrap यानी heavy melting steel scrap import कर रहा है। साउथ कोरिया नंबर फोर्थ पे आता है। साउथ कोरिया कितना इंपोर्ट कर रहा है, साउथ कोरिया यहाँ पे 4.39 लाख मीट्रिक टन का इंपोर्ट कर रहा है per year, that is around 2.16 billion US dollar. और ताइवान की बात करें, अगर फिफ्थ नंबर की बात करें तो ताइवान यहाँ पर 3.6 लाख मीट्रिक टन का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है, अ, hmss scrap from different different countries.
अगर मैं बात करूं इंपोर्ट ड्यूटी की, अगर हिंदुस्तान में आपको इंपोर्ट करना है hmss scrap तो आपको इंपोर्ट ड्यूटी कितनी लगने वाली है, यानी कस्टम आपसे कितना इंपोर्ट ड्यूटी लेने वाला है, तो कस्टम यहां से आपको आपसे फिफ्टीन परसेंट जो इनवॉइस वैल्यू है, आपके जो प्रोडक्ट है उसका जो इनवॉइस वैल्यू है, जो कॉमर्शियल इनवॉइस होता है उसका fifteen percent, fifteen percent custom duty यहाँ पे, फिफ्टीन परसेंट आपको इंपोर्ट ड्यूटी लगने वाली है, प्लस एटीन परसेंट नॉर्मली यहाँ पे जीएसटी लग जाता है। तो उस हिसाब से अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं। सस्ते रेट में आप इंपोर्ट कीजिए और फिर उसका कुछ गुड्स बना के आप अच्छे रेट में उसको बेचिए, export कीजिए। अगर ईपीसी की बात करें, export प्रमोशन काउंसिल यहाँ पे क्या लग जाती है, तो मेरे से पहले आप ही बता देंगे सर ये इंजीनियरिंग प्रोडक्ट है, तो इसमें ईईपीसी आपको लग जाता है, यानी engineering export promotion, engineering product export promotion council of India, तो वो उसका आपको आरसीएमसी लेना रहेगा, रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट जब आप कुछ आगे और export करना चाहते हैं उसका। अगर मैं type of heavy melting steels का बात करें कि वो इंटरनेशनल मार्केट में कौन कौन से टाइप चलती है, तो नॉर्मली दो ही टाइप होते हैं, यानी H M S one and H M S two. H M S one क्या होता है, वो एक हैवी मेटल रहता है जिसका डेंसिटी ज्यादा रहता है, that can be galvanised, तो उसका डेंसिटी नॉर्मली कितना रहता है, वो हैवी बल्क में ये आता है, तो वो वन मीटर क्यूब का अगर एक वॉल्यूम लेते हैं, यानी one metre length, one metre width और वन मीटर हाइट अगर रहता है, तो उस वॉल्यूम में कितना स्टील आना चाहिए, कितना steel scrap आना चाहिए, तो वो आना चाहिए 700 केजी, 700 केजी, यानी जो इसका डेंसिटी है वो 0.7 मीट्रिक टन पर मीटर क्यूब उसका डेंसिटी आ जाता है, यानी एक मीटर क्यूब वॉल्यूम में 700 केजी स्टील होना चाहिए, तब उसका हम उसको एच एम एस वन की कैटेगरी में काउंट करेंगे, और H M S two light weight होता है। अगर मैं बात करूं एच एस कोड की, तो ये 72 नंबर चैप्टर में आता है और सब चैप्टर इसका जीरो फोर होता है, तो इसका एच एस कोड बन जाता है seven two zero four four nine zero zero. आप इसको नेट पे भी चेक कर सकते हैं, इसका एच एस कोड किस तरीके से आप काम में लाएंगे। अगर मैं प्रॉफिट मार्जिन की बात करें कि अगर आप इंपोर्ट करते हैं तो डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ प्रॉफिट के लिए इंपोर्ट कर रहे होंगे, डेफिनेटली सब पैसे के लिए ही काम कर रहा है, तो business बनाई है पैसे के लिए, पैसे कमाने के लिए। तो यहाँ पर इंपोर्ट अगर hmss scrap आप कर रहे हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे नॉर्मली देखने को मिल जाता है। नॉर्मली आपको 200 से 300% तक का प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। वैसे तो किसी किसी ट्रेड में ज्यादा भी प्रॉफिट मार्जिन हो जाता है, यानी अगर आप खुद एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, आप scrap import करती है, हैवी मेटल स्टील का आप scrap import करते हैं और उसको मेल्ट करके गैल्वनाइज करके कुछ और प्रोडक्ट बनाते हैं और उसको फिर आप export करते हैं। अगर टोटल साइकिल का प्रॉफिट मार्जिन देखने के देखने के जाते हैं तो 400 से 500% तक का भी प्रॉफिट मार्जिन आपको देखने को मिलता है। लेकिन अगर एक एवरेज प्रॉफिट मार्जिन की बात करें, अगर एवरेज प्रॉफिट मार्जिन कितना नॉर्मली इसमें हो जाता है तो 200 से 300% तक का प्रॉफिट मार्जिन तो आपका कहीं गया ही नहीं, उतना तो प्रॉफिट मार्जिन आपको हो ही जाता है। प्रॉफिट मार्जिन के लिए मैं एक, कुछ लोग ऐसे कमेंट भी बताते हैं कि सर इतना प्रॉफिट मार्जिन क्या पॉसिबल है क्या? यस पॉसिबल है। अगर आप बात करें कि वेदांता ग्रुप की, वेदांता ग्रुप के जो सीईओ है, जो चेयरमैन है, founder and CEO mister Anil Agarwal, वो क्या काम करते थे? scrap ही लेते थे। यानी हिंदुस्तान में एक कंपनी है B H L Bharat heavy electrical limited, मतलब मेरा जो बैकग्राउंड है थर्मल पावर प्लांट का है। Basically I am a mechanical engineer. फिर मैंने ग्रेज फिर मैंने एम बी ए की, M B A power and operation and फिर एनर्जी ऑडिटर। तो मेरा जो बैकग्राउंड है बेसिकली मैं I am a technical person और uh, मैं पावर प्लांट से रिलेटेड हूँ, पावर प्लांट से जुड़ा हूँ, यानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की कंपनी से जुड़ा हुआ हूँ। तो उसमें जो बी एच एल है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, वो जनरेटर बनाती है, ट्रांसफॉर्मर्स बनाती है, बॉयलर बनाती है, बड़े बड़े मतलब थाउजेंड्स ऑफ टन का बॉयलर, बड़े बड़े बॉयलर होते हैं। आप उसके बारे में और रिसर्च भी कर सकते हैं कितना बड़ा बॉयलर होता है। तो उसके जो और टर्बाइन बढ़ाते हैं, बड़े बड़े रोटर, ढाई ढाई सौ टन, तीन तीन सौ टन के रोटर बनाए जाते हैं। तो जो भी scrap बनता है, जो भी scrap निकलता है, ये आ, मिस्टर अनिल अग्रवाल उसके आ, जो रजिस्टर्ड वेंडर बन गए और उनसे वो scrap खरीदते थे। और आज उनका देखो, आज उनके पावर प्लांट से, आज उनके रिफा ये जो उन्होंने एल्यूमिनियम प्लांट्स लगाए हुए हैं, मेल्टिंग प्लांट्स लगाए हुए हैं, कितना अच्छा उन्होंने ग्रो कर लिया। तो इसका मतलब यह है कि कुछ प्रॉफिट मार्जिन होगा, कुछ वो कमाते होंगे, इसलिए तो इतना ग्रो कर पाएंगे। और हमारे जैसे लाखों लोग उनके पास में काम करते हैं, लाखों इंजीनियर उनके काम उनके पास में काम करते हैं। तो वो ग्रो ग्रोथ स्टोरी है मिस्टर अनिल अग्रवाल की, वेदांता ग्रुप की, जो कि scrap का काम करते हैं। जो आदमी को किसी को डाउट होगा इसके बारे में रिसर्च कर सकते हैं, who is Vedanta, who is Vedanta owner. अगर मैं टॉप exporter की बात करूं कि टॉप वो कौन कौन सी टॉप exporter है जो आपके सप्लायर बन सकते हैं, सप्लायर हैं, उन कंट्री से आप कैसे इंपोर्ट करेंगे, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है USA, United State of America, जो हमेशा राजा की तरह इंपोर्ट करता है और export भी करता है। तो यूएसए यहाँ पे कितना export कर रहा है, हैवी मेटल का, heavy meltingsteel का वो पर ईयर export कर रहा है 5.52 बिलियन यूएस डॉलर का, एक बड़ा वैल्यू है। 5.52 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर वो export कर दे रहा है। जर्मनी नंबर दो पे आता है, तो जर्मनी कितना export कर रहा है, जर्मनी यहाँ पर 3.49 बिलियन यूएस डॉलर का export कर रहा है। अगर यूके की बात करें, यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम यहाँ पर कितना export कर रहा है, तो यूनाइटेड किंगडम यहाँ पे export कर रहा है 2.7 बिलियन यूएस डॉलर का। अगर जापान की बात करें तो जापान यहाँ पे 2.6 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर export कर दे रहा है hmss scrap यानी heavy meltingsteel scrap. अगर हम नीदरलैंड की बात करें तो नीदरलैंड यहाँ पे 2.54 बिलियन यूएस डॉलर का per year HMS scrap export कर दे रहा है। तो इन टॉप कंट्री से आप टारगेट कर सकते हैं, इन टॉप कंट्री से आप इंपोर्ट करके और फिर वापस उसका री export करें तो हिंदुस्तान की उसमें इकोनॉमी भी ग्रो होगी, डेफिनेटली ग्रो होगी। अगर डॉक्यूमेंटेशन की बात करें कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लग जाते हैं जब आप इंपोर्ट करते हैं hms scrap हिंदुस्तान में, तो नॉर्मली जो स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स है, जो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट रहती है, जैसे आईसी import export कोड हो गया आपका, जीएसटी हो गया, अब आरसीएमसी हो गया, रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट, ईईपीसी का आपको आरसीएमसी लेना रहेगा, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का आपको जो स्टेट गवर्नमेंट है, स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का आपको सर्टिफिकेट रहेगा, यानी पॉल्यूशन सर्टिफिकेट आपको लेना रहेगा अगर आप hms scrap import, कोई भी टाइप का आप scrap import करते हैं, क्योंकि scrap import करने से scrap से फिर आप कुछ मेल्ट करके या कुछ और चीज़ उससे बनाते हैं तो उससे पॉल्यूशन होता है, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन होता है। तो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का तो सभी कैटेगरी में आपको लगता है, आप आंख बंद के बिल्कुल एकदम से सोच सकते हैं कि मुझे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से इसका सर्टिफिकेट तो जरूर लेना ही लेना है, मैंडेटरी रहता है। आप प्री इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट आपको लेना रहेगा, यानी जब आप किसी कंपनी को आप ऑथराइज, जैसे एस वगैरह रहती है, वो उस कंपनी को आप ऑथराइज कर सकते हैं कि मेरा वो प्रोडक्ट वहाँ से शिपिंग होने से पहले आप उसको इंस्पेक्शन कर सके, तो प्री इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट आपको लग जाता है। सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन लग सकता है, ओरिजिन लग जाता है, जो कि आपका जो जो सप्लायर है वो आपको प्रोवाइड करेगा, उनके चैम्बर ऑफ कॉमर्स से उनको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि scrap मेटल scrap import करना चाहता है, जो कि heavy metal HMS scrap में काम कर रहा है, उन सबको आप इसको जरूर शेयर कीजिए। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया है, कुछ आप उसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं या फिर कैसी आपको वीडियो लगी वो उसके बारे में आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं, तो मैं इंतजार करूंगा आपका कमेंट बॉक्स में। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.